कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शिक्षित और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों। तो स्टार्टिंग में आपको मैं यहाँ पर दो सवाल करने वाला हूँ, आपको अगर पता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर डालना है और वही सवाल के आंसर मैं यही वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। सबसे पहला सवाल कि सीजी आपके सामने तस्वीर है, ये Binance के मालिक है, ये कॉइनबेस से क्यों इतना डरते हैं? क्वेश्चन नंबर दो कि वर्ल्ड की Largest Assets Management Company कौन सा है? फटाफट आप कमेंट सेक्शन के अंदर दोनों के दोनों सवाल के रिप्लाई दे दीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो वर्ल्ड की Largest Assets Management जो कंपनी है उसका नेम है ब्लैक रॉक। अब ये भी जानना जरूरी है कि ब्लैक रॉक का क्या विचार है Cryptocurrency के लिए, क्योंकि वर्ल्ड का Largest Assets Management Company है। गए साल के बारे में मैं बात करूं तो इसने तकरीबन तकरीबन 10 ट्रिलियन डॉलर के अंडर यहाँ पर मैनेजमेंट किया था जनवरी 2022 के आंकड़ा के मुताबिक। काफ़ी बड़ा अमाउंट है, क्योंकि 10 ट्रिलियन डॉलर का तो अभी हमारा Crypto का टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन भी नहीं है। फिलहाल 1.2 ट्रिलियन चल रहा है, 1.2 ट्रिलियन डॉलर, इससे 10 गुना पैसा का इसने मैनेजमेंट किया था। अभी ब्लैक रॉक का क्या विचार है Cryptocurrency के लिए? ये जो आपको तस्वीर दिख रहा है वो है ब्लैक रॉक के फाउंडर एंड सीईओ। उसके बाद यहाँ पर मैं बात करूँ तो ब्लैक रॉक के जो विचार है 2019 के लिए, यहाँ पर इसने ब्लॉकचेन के बारे में काफ़ी बातचीत की थी, उसके बाद Crypto के बारे में भी बातचीत की थी। फिलहाल मेरे को ये डाटा नहीं मिला कि ब्लैक रॉक का क्या कोई इन्वेस्टमेंट है या नहीं है, बट ये फ्यूचर के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, साथ साथ यहाँ पर Cryptocurrency के लिए। उसके बाद देखो 24 दिसंबर 2019 को भी ब्लॉकचेन के बारे में यहाँ पर ब्लैक रॉक ने ट्वीट डाला हुआ है। उसके बाद 2019 को और भी एक यहाँ पर मीटिंग वगैरह हुआ था, ब्रॉडकास्ट वगैरह हुआ था। उसके बाद देखो बिटकॉइन के लिए क्या क्या यहाँ पर लिखा हुआ है। 2018 के अंदर भी Bullish सेंटीमेंट इसने दिखाया था। 2018 के बाद बिटकॉइन ने एक नया हाई भी मारा था। 2018 के अंदर 3000 डॉलर के आसपास बिटकॉइन आ गया था। उसके बाद बिटकॉइन चला गया था तकरीबन तकरीबन 69,000 डॉलर। अब यहाँ पर देखने वाली ये बात है कि 2014 के अंदर ब्लैक रॉक एक ट्वीट डाल के बताते हैं लाइट कॉइन के बारे में। उसने ये बताया था कि क्या लाइट कॉइन 2014 के अंदर, 2014 के बाद नए साल के अंदर बिटकॉइन को ओवरटेक करेगा। तो देखो कितना दम होगा लाइट कॉइन के अंदर। ब्लैक रॉक जैसी कंपनी यहाँ पर लाइट कॉइन के बारे में 2014 के अंदर ये बताती थी कि क्या इस साल के अंदर, मतलब 2014 की बात है और ओवरटेक नहीं हुआ है, बट कहीं ना कहीं देखा जाए तो लाइट कॉइन के अंदर दम रहता है, क्योंकि उन टाइम के अंदर इथेरियम नहीं था, बिटकॉइन और लाइट कॉइन थे। जैसे कि अभी हम इथेरियम को मानते हैं, उन्हीं टाइम के अंदर बिटकॉइन के बाद जो सेकंड Largest Cryptocurrency कोई थी तो वो थी लाइट कॉइन। उसके बाद काफ़ी चेंज हुआ, उसके बाद रिपल आया तो काफ़ी टाइम के लिए रिपल सेकंड नंबर पे था, फिर उसके ऊपर केस चला, उसके बाद इथेरियम आया तो काफ़ी टाइम के लिए अभी भी देखें तो सेकंड नंबर पे इथेरियम है। तो लाइट कॉइन एक काफ़ी दम वाला प्रोजेक्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं देखें तो लाइट कॉइन ओल्ड है, काफ़ी पुराना प्रोजेक्ट है, आज तक टिका है, क्योंकि काफ़ी प्रोजेक्ट 2011 के अंदर थे गायब हो गए, 12 के अंदर थे गायब हो गए, 13 के अंदर थे गायब हो गए, या तो मार्केट कैपिटलाइजेशन खत्म हो गए, डेड हो गए। डेड कौन कौन नहीं हुआ आज तक और लंबे चलने वाले प्रोजेक्ट तो दो ही है, बिटकॉइन एंड लाइटकॉइन। तो लाइटकॉइन के बारे में ये जो आर्टिकल लिखा है ना, यही ट्वीट उन टाइम के अंदर डाला था ब्लैक रॉक ने लाइटकॉइन के बारे में, तो काफ़ी बड़ी बात है। तो ये देखने के बाद इतना पता चला कि ब्लैक रॉक जो कंपनी है बिटकॉइन के लिए, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के लिए काफ़ी Bullish है, क्योंकि ये भी देखना बनता है कि कौन सी कंपनी क्या कर रही है, क्या सोच रही है, क्या विचार है उसका। वर्ल्ड की Largest Assets Management Company है। अब यहाँ पर ये देखने के बाद इतना तो पता चलना चाहिए कि ये बिटकॉइन कोई सट्टा वट्टा नहीं है, ये रियल एक एसेट है। बाकी मेरा कोई एडवाइस नहीं है, ये मेरा एजुकेशन है, आपको नॉलेज मैं प्रोवाइड करता हूँ। अब यहाँ पर कोइनबेस से सीजी क्यों डरते हैं वो यहाँ पर देखते हैं, क्योंकि कोइनबेस का 4 अगस्त 2022 के मुताबिक उसने एक अनाउंसमेंट किया था कि ब्लैक रॉक अलादीन क्लाइंट के साथ उसका पार्टनरशिप हो चुका है, डायरेक्टली एक्सेस है उसके बाद crypto market through Coinbase Prime के अंदर। कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ी बात है। उसके बाद ये भी न्यूज़ आप देख लो, ब्लैक रॉक के साथ उसने पार्टनरशिप किया था, एक्सेस दिया था अलादीन क्लाइंट्स को कोइनबेस प्राइम के लिए। काफ़ी बड़ी बात है क्योंकि ब्लैक रॉक आपने देखा वर्ल्ड की एसेट मैनेजमेंट करने वाली सबसे बड़ी कंपनी है और उसका हाथ यहाँ पर कोइनबेस के अंदर है। तो कहीं ना कहीं बड़ी बात है, सीजी डरेगा ही डरेगा, क्योंकि आपको पता है कि इतना बड़ा मैनेजमेंट है तो कोइनबेस के अंदर किस हिसाब से ध्यान रखा जाता होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं कोइनबेस के अंदर कोई वो प्रॉब्लम नहीं आने देंगे। इसलिए आपने देखा होगा प्रीवियस टाइम जब फंड चल रहा था मार्केट के अंदर, जब एफ टी एक्स कोलैप्स हो गया, वहाँ पर सभी से रिजर्व मांगा जा रहा था। तो यहाँ पर क्या हुआ, सीजी ने कोइनबेस के लिए एक बार नेगेटिव कमेंट डाला था, मतलब कि एक ट्वीट डाला था और फिर उसको हटा लिया। वो डर गए थे क्योंकि उसको मालूम है कि कोइनबेस कोई छोटा मोटा एक्सचेंज नहीं है, वो Binance को भी हिला सकता है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। तो वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये सभी बातों को देखना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इतने बड़े-बड़े लोग Crypto के अंदर क्यों आ रहे हैं। तो देखो बिटकॉइन क्या है, क्या चीज़ है बिटकॉइन, ये यहाँ से हमें समझने में आता है, समझने को मिलता है।